नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल सेहत युग में स्वागत हैं। दोस्तों, आपको मैं आज अपने इस वीडियो के माध्यम से एक चीज बताना चाहूँगा। कि आपका ये जो सरीर है ये अमुल्य है। इसे कोई भी मुल्य देकर नहीं खरीद सकते। इसे स्वास्त और तंद्रुस्त रखने के लिए आपको फ्रूट्स खाना होगा। आज से ही शुरू करनी होगी। चुके हम में से कई ऐसे लोग हैं जो दिन भर में कभी भी फल खाने पर ध्यान नहीं देते। आप तो देखी रहे हैं कि हर घर में कब्ज, डैब्टेज, मोटापा, अर्थ्राइटिस, ब्लड प्रेसर और ना जाने और भी कितने प्रकार के प्रॉब्लम्स हर घर में हैं। लेकिन फिर भी फिर भी लोग इस बात को नजर अंदाज कर देते। इतना देखनी के बाबजूद भी हम लोग यह नहीं समझते और हम लोग फिर भी उन्हीं चीज़ों को खाना पसंद करते हैं जो हमारे सरीर को खराब करती है। हमारे सरीर के लिए भारी नुकसान दे है। हमने अपने चैनल सिहत यूग में आपको वैसे वैसे चीजों के बारे में जानकारी दी है जिससे आप अपने सरीर को बहमुल्य और स्वस्त और तरोताजा रख सकते हैं। लेकिन अब ये आपके उपर डिपेंट करता है कि आप इन चीजों को अपलाए करते हैं या फिर नहीं करते हैं। आपको स्वस्त और तंदुर्ष्ट सरीर चाहिए या कमजोर और बिमार्यों वाला सरीर चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको अमरुद के बड़े ही घजब के फायदों के बारे में बताने जा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, अमरुद में इतने चमतकारी फायदे हैं। सच कहें, तो आपको भी विलीव नहीं होगा। वही अमरुद जो आपके आंगन में, आपके बारी में लगा होगा। वैसे तो आपको मार्केट में भी ये आसानी से मिल जाएगा। ये बहुत ही सस्ते कीमत पर आपको मिल जाता है। अगर आप इस फूट को अपने सौप परिवार के साथ डेली रूटीन में सामिल करते हैं। तो किस तरह अपने सरीर को स्वस्त रख सकते हैं। आज किस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। तो प्लीज आप पांच मिनट इस वीडियो के लिए समय निकालिए और अपने और अपने सौप परिवार को स्वस्त रखिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं। अगर आप हर रोज अपनी दिन्चरिया में सुबख खाली पेट अमरूत का सेवन करते हैं तो इससे आपके सरीर को बहुत ही जादा फाइदा मिलेगा। सबसे पहला फाइदा है मदुमेह रोग्यों के लिए। जी हाँ दोस्तों आज किस मौडर्न यूग में गलत खान पान और दुसित आहार लेने के कारण बहुत से लोग मदुमेह के सिकार हो गये हैं। तो आप ध्यान रखें और ऐसी चीज़ को खाए जो आपके सरीर में सुगर लेवल को मेंटेन रखें। जिसका पार्ट वन वीडियो भी मैं दे चुका हूँ और मैंने उसका लेंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हैं। आप वहाँ से क्लिक करके आसानिस उस वीडियो पर जा सकते हैं और उस वीडियो को पूरा देख सकते हैं। दोस्तो अगर आप काला नमक के साथ अमरुद को खाते हैं तो आपका सबसे भयानक बिमारी कब्ज तूट जाएगा। आपको अमरुद का सेवन बहुत ही ज्यादा देगा। चुके अमरुद में फाइवर की मात्रा बहुत ही ज्यादा होती है। और हमारे पाचन सक्ति को भी ये काफी ज़्यादा मजबूत करती है। हमारे सरीर के वजन को बढ़ाने में हमारे पाचन सक्ति का कमजोर होना, लंबी कब्ज और मेटाबॉलिज्म रेट का कम होना होता है। वैसे आम तोर पर लोग का ऐसा मानना है कि ज़्यादा भोजन ही मोटापा का कारण होता है। इसलिए वे लोग खाना पिना को कम कर देते हैं। जब खाना पिना कम करते हैं, तो हमारे पेट का डाइजिस्टिंग सिस्टम और भी ज़्यादा भिमार हो जाता है। खराब हो जाता है। तो आप अपने सरीर के मेटाबोलिज्म रेट को बढ़ाईए अगर आपको अपने सरीर का वजन कम करना हो तो आप आज से ही सुबख खाली पेट अमरुद को खाना शुरू कर दें। जिससे आपके सरीर से कब्ज कोसों दूर हो जाएगा। आपके सरीर मेटाबोलिज्म रेट तिब्र होगा और आपके सरीर का वजन बैठे-बैठे ही कम हो जाएगा। हाँ दोस्तो इसके लिए आपको कम से कम एक योग जरूर करना होगा और वह योग है कपाल भार्ती दोस्तो कपाल भार्ती लिवड की गम जुड़ी और कबज को कोसो दूर करने में मदद करती है और आपके सरीर में नवीन उर्जा का संचार करती है इसलिए आप अपने दैनिक जीवन में कम से कम कपाल भारती को सामिल तो कर ही ले दोस्तो अमरुद ऐसा फल है जिसके सेवन से दिल भी स्वस्त रहता है दोस्तो अभी के भाग दोर के जीवन में ऐसा देखा गया है कि 35 से 40 वर्ष के लोग को ज्यादा हर्ट अटेक की विमारी हो रही है इसका मुख्य कारण है स्वाद के खयाल से गलत खान पान जैसे बर्गर, पिजा, ज्यादा से ज्यादा पंप ओयल, सबजी के माध्यम से खाना यानि आप जितना तना भुना ओयली चीजों को खाते हैं उतना ही आपके लिवर को नुकसान पहुंचता है आपके सरीर में कॉलेस्टरॉल के लेवल को ये बढ़ाता है और ये कॉलेस्टरॉल धीरे-धीरे हमारे सरीर में जमना सुरू हो जाता है और एक दिन ऐसा हो जाता है कि हमारा सरीर खून के पंपिंग को नहीं कर पाता इस स्थिती में आदमी को हर्ट अटेक से मौथ हो जाती है इसलिए दोस्तों अगर आप अपने दिल को स्वस्त रखना चाहते हैं तो खाली पेट अमरूत का सेवन तो कर ही ले इससे आपके सरीर में कॉलेस्टरॉल के लेवल को कम करने में ये काफी हद तक मदद करेगा तो दोस्तों आप अपने आपको स्वस्त रखने के लिए अमरूत का सेवन जरूर करें आज की वीडियो में बस इतना है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके रिष्तेदार आपके दोस्त सभी स्वस्त रहें तो आप इस वीडियो को जल्दी से जल्दी शेर करें इस वीडियो के शेर बटन पर क्लिक करें और वाटसैफ, फेस्बुक, इन्स्टाग्राम को सेलेक्ट करें और जल्दी से जल्दी इस वीडियो को शेर करें हाँ दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले क्योंकि आपको इस चैनल पर ऐसे ही ज्ञान वर्धक स्वास्त वर्धक वीडियो हमेशा मिलता रहेगा आज के लिए बस इतना है वीडियो को अंतक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद